लुप्त हुए वन्य जीवों की जानकारी उपलब्ध कराने के उद्देश्य से वन मंडल इंदौर में रालामंडल अभयारण्य में नया जीवाश्म केंद्र तैयार किया गया है। जीवाश्म केंद्र को जल्द ही पर्यटकों के लिए खोला जाएगा। केंद्र पर डायनासोर के अंडे, समुद्री जीवों और भीमकाव वृक्षों के जीवाश्म देख सकेंगे।
रालामंडल अभयारण्य में नए जीवाश्म केंद्र का काम लंबे समय से चल रहा था। इसे एनिमल जोन में बने भवन में शिफ्ट कर दिया गया है। पूरी तरह से तैयार हो चुके केंद्र को रालामंडल में आने वाले पर्यटकों के लिए खोला जाना है। इसके लिए विभाग ने तैयारियां कर ली हैं। जीवाश्म केंद्र में पर्यटक डायनासोर के अंडे, समुद्री जीवों और भीमकाय वृक्षों के जीवाश्म को निहार सकेंगे। साथ ही इनके बारे में पूरी जानकारी भी वन विभाग रूबरू करवाएगा। डीएफओ नरेंद्र पांड्या के अनुसार जीवाश्म केंद्र में जानकारी वाले बोर्ड भी लगाए गए हैं ताकि पर्यटक इन बोर्डों के माध्यम से जीवाश्म की जानकारी व इतिहास से परिचित हो सके। इन बोर्डों पर जीवाश्म के बारे में संपूर्ण जानकारी अंकित की गई है। 2011 में वन विभाग को डायनासोर के अंडे सहित समुद्री जीवों और भीमकाय वृक्षों की जीवाश्म दान में मिले थे। इस जीवाश्म की खोज करने वाले विशेषज्ञ विशाल वर्मा ने धार क्षेत्र से इनको इकट्ठा किया था।
रालामंडल जो हमारा क्षेत्र है उसमें हम वन्य प्राणियों को अवेयरनेस के लिए काम करते हैं और जितने लोग हमारे पर आते हैं उसमें ज़्यादातर यंग एज के स्टूडेंट भी आते हैं, स्कूल के बच्चे भी आते हैं, कॉलेज के बच्चे भी आते हैं। तो उनको अवेयर करने के लिए, उनको इवोल्यूशन को समझाने के लिए हमने वहाँ पर जीवाश्म सेंटर भी विकसित कर रहे हैं, जिसमें उन्हें कैसे पूरा इवोल्यूशन हुआ अर्थ का, कैसे किस किस टाइप की प्रजातियाँ आई, जीव जंतु आए, कैसे वो आए, कि, किस टाइम पे ख़त्म हुए, उनका क्या ईरा था, उन सब की जानकारी वहाँ पर जीवाश्म सेंटर पर मिलेगी। और कैसे जो प्रकृति का इनिशिएशन हुआ और अब, अब जिस कंडीशन में हो वो किन किन दौरों से गुजरी है, उनकी भी जानकारी वहाँ पर उनको मिलेगी।
नए जीवाश्म केंद्र का काम जनवरी 2023 में शुरू किया गया था, जो लगभग खत्म हो चुका है। आने वाले दो हफ्तों में इसे पर्यटकों के लिए खोला जाएगा। इसकी तैयारियां भी अंतिम चरण में हैं। Bureau report, MP news, Indore.